छे तारिक की रात में बवन गाउं गाउं में चुनावी जो दो प्रत्याशी थे उनके बीच में किसी बात को ले करके आपस में भैंस हुई और जो बाद में लाटी रंडे से लडाई में तबील हो गई इस संबन्द में एक पच्छ के दो लोग काफी घायल हो गए जिनका इलाज जेला स्पिताल में चल रहा है लेकिन वो खत्रे से बाहर है उनके उपर लगातार डॉक्टर न अदर रखे हुए है इस सूचना प्राप्त होने पर फोरोनी शामनी पुलिस वहां बवन गाउं और वाधी की तिरह के आदार पर मकदमा पंजी गड़त कर लिया गया और इस संबन्द में तीन लोगों को गृफतार करके जेल भेज दिया गया है आन्ने दो लोगों को गृफतार करके अब आज जेल बेजा जा रहा है जो इसमें एक पच्छ है जिसने इस तरह की घटना क उनका जो असलाह था लाइसेंसिय असलाह उसको कैंसिल कराया जा रहा है साथ ही इन सब के खिलाफ 122 की रिपोर्ट भेजी जा रही है इन सब पहले से कूर में बाबन थे इन सब के खिलाफ उचित वैधानिक कारवाई की जा रही है